तो ये नमस्कार दोस्तों, क्या आप सभी को भी दोस्तों अपने Instagram पर story में जो हम song को लगाते हैं, उस song को लगाने में कोई problem आ रही है, उस song को आप change नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों इस video के साथ आप बने रहे हैं, आज की इस video के अंदर दोस्तों मैं आप सभी को बताऊं इसके लिए simply आप सभी को अपने Instagram को चालू कर लेना है, Instagram को चालू करने के बाद, आप सभी को यहाँ पर हमें story लगाना होता है, तो हम direct अपने story वाले option पर आ जाते हैं, story वाले option के उपर आने के बाद, यहाँ से हम कोई वे photo को select कर ले रहे हैं, जैसे for example, मैं इस photo को select कर ले रहाँ और song को लगाने के लिए हम simply क्या करते हैं इस्टीकर वाले option पर आजाते हैं इस्टीकर वाले option पर आने के बाद यहां पर जो music वाला option देख रहा है उसके पर हमें click कर लेना होता है click करने के बाद आप सबी यहाँ पर देख सकते हैं हमें पूजो भी trending song है उस देखने मिल जा रहे हैं अगर दोस्तो आप सभी को यह trending song यहाँ पर देखने नहीं मिल रहा है तो आप सभी को जो मैं बताने माला हूँ बहुत ही ध्याय से सुनेगा दोस्तो इसके लिए simply क्या करना है आप सभी को पूरा back कर लेना है back करने के बाद आप सभी को अपने mobile के setting में आ जाना है setting में आने के बाद आप सभी को अपने mobile के application में आ जाना है जहाँ पर भी आपका mobile का application होगा वहाँ पर आप सभी को अपने app manager में आके app manager में आने के बाद आप सभी को अपने Instagram को सर्च कर लेना है दोस्तों जैसे ही आप अपने Instagram को सर्च करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने Instagram को यहाँ से सर्च कर लिया है और यहाँ पर सर्च करने के बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं storage का जो option है, इसके उपर आप सभी को click कर लेना है, click करने के बाद इसे clear catches, clear data, यह दोणों option आप सभी का यहां से कर देना है, दोस्तों जैसे आप इसे ही करेंगे, उसके बाद शीव आप सभी को अपने mobile के playstore पर जाना है, जैसे दोस्तों आप सभी अपने मुबाइल के पेस्टोर पर जाएंगे यहां पर आप सभी को अपना इंस्टाग्रम टाइप कर देना है जैसे दोस्तों आप सभी इंस्टाग्रम टाइप करेंगे हैं इसके उपर आप सभी को क्लिक करने के बाद आप सभी का जो भी पूराना वाला इंस्टाग्रम है उसे यहां से अनिस्टॉल कर लेना है अनिस्टॉल करने के बाद आप सभी को वापस से 2 मिन बाद अपने मुबाइल पर आ जाना है वापस से आप सभी को अपने मुबाइल पर इस्ट्राइगरम को डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने के बाद आप सभी को सिंपली उसे ओ वो बड़ी आसानी से सॉल हो जाएगा इस ट्रीक को आप आज माईए और आप कमेंट में जरूर पताए कि आपकी इस ट्रीक से आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल हुई या नहीं हुई है लोगों को भी इसके बारे में नौनेज मिल सके है आई हूं तो इस वीडियो के मा जो आप सभी के लाइफ में थोड़ी से तो वैलू को जरूर एड़ करती है